साथ्यों जब हम टेक्नोलोजीकल डिवाइड को ब्रीज करने की बात करते हैं तो भारत से अपेक्षा करना भी बहुत स्वाभाविक है भारत का सामर्थ भारत का इनोवेशन कल्चर भारत का इंफ्रास्रक्चर भारत का स्कील और इनोवेटिव मेंपावर भारत का फेवरेबल पॉलिसी एंवार्मेंट ये सारी बातें इस अपेक्षा का आधार है इनके साथ ही भारत के पास जो दव प्रमूख शक्तियां है वो है ट्रॉस्ट और दूसरा है स्केल बिना ट्रस्ट और बिना स्केल हम टेक्नलोजी को कोने कोने तक नहीं पहुचा सकते हैं और मैं तो कहूंगा कि ट्रस्ट ये टेक्नलोजी जो वरत्वान की है उसमें ट्रस्ट ये पुर्व शर्त है इस दिशा में भारत के प्रयासों की चर्चा आज पूरी दुनिया कर रही है आज भारत सो करोर मोबाइल फोन के साथ मोस्ट कनेक्टेड डेमोक्रिसी अप दे वर्ल है सस्ते स्मार्ट फोन और सस्ते इंटरनेट डेटा ने भारत के डिजिटल वर्ल का कया कल्प कर दिया है आज भारत में हर महिने आठ सो करोर से अधीक यूपी आई आधारी डिजिटल पेमेंट्स होते हैं आज भारत में हर दिन साथ करोड यूपी आथेंटिफिकेशन होते हैं भारत के कोविन प्रेट्फॉर्म के माध्यम से देश में दो सो बीस करोड चे अधीक वैक्षिन डोज लगी है बीते वर्षों में भारत ने 28 लाग करोड रुपीय से अधीक सीधे अपने सिटिजन्स के बैंक खातों में भेजे हैं डारेक बेनिफिट ट्रांसपर्ट कि जंदन योजना के माध्यम से हमने अमेरिका की कुल आवाजी से भी ज्यादा लोगों के बैंक खाते खोले हैं और उसके बाद यूनीक डिजिटल आइडेंटिटी यानि आधार के द्वारा उन्हें ऑथेंटिकेट किया और फिर सो करोर से ज्यादा लोगों को मोबाइल के द्वारा कनेक्ट किया जंदन आधार मोबाइल जैम जैम ट्रिनिटी की ये ताकत विश्व के लिए एक अध्यन का विश्य है झाल